तो लोकमाता अहिल्या देवी की 239 पुन्यती थी कारिक्रम में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादर इंदौर पहुचे यहां उन्होंने कारिक्रम में हिस्सा लिया और विशिष्ट प्रतिभा का सम्मान किया इस दोरान उन्होंने लोकमाता अहिल्या देवी के चित्रपर मालियार पड़ किया समीती की सरक्षक पूर्वल लोकसभा स्पिकर सुमित्रा महाजन ने कारिक्रम की रूप रेखा रखी और विशिष्ट जनों का परिचाए दिया इसा उससर पर सियम यादर ने कहा कि लोकमाता देवी आहिल्या भाववान शंकर की भावनाओ के अधार पर जीती थी उन्होंने समाज से भेद भाव मिटाया सरकार की रवस्ता में करती सक्टे अर्थों में वो जीती थी भावन संकर की भावनाओ के अधार पर जिनके कारण से वो समय की मुगल सक्ता को भी चुनोती देते हुए एक कर हमारे देवाले तोड़ने वाली सारी तापते थी और उसी समय एक आंधी आ रही थी जो रामे शुरम ने भी अहिल्या माता की माध्यम से मंदिर का जिनोत्वार कर महा भगवान की स्थापना होते देख रही रामे शुरम सोम्राथ उत्ता रक्षिन पूरा पस्षिन कहां छोड़ा आपने